ये देख सकते हैं भाई, ये है देसी जुगाड़ पेंट करने का।
आज हम लोग गिरी गोवर्धन ठाकुर को निमंत्रण देते हैं।
हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी को और एक नई डेली लाइफ स्टाइल ब्लॉग में। तो आज का ब्लॉग स्टार्ट कर रहे हैं मेरे गांव की एक खूबसूरत नदी राड़ू नदी से। ये नदी मेरे गांव को और खूबसूरत कर देता है। और इस नदी के बारे में बताए तो बरसात के टाइम में ना काफ़ी यहाँ पे पानी रहता है और गर्मी में के गर्मी के दिनों में थोड़ा सा सूख जाता है, क्योंकि इधर कोई डैम वगैरह भी नहीं है। और जब तक बारिश पहाड़ों में नहीं होता है तो पहाड़ों का पानी नीचे नहीं आता तो ज़्यादा बहाव भी नहीं रहता है। तो अभी देख सकते हैं अभी विंटर का समय है तो थोड़ा कम कम देखने को मिल रहा है। और फिलहाल अभी ऐसे ही रहेगा अप्रैल मई तक। उसके बाद मई में थोड़ा सा कम हो जाता है, एक दो महीना तकलीफ होती है अप्रैल और मई में। उसके बाद फिर से बारिश का मौसम में फिर पानी भर जाता है। और आज है दीपावली और दीपावली की आप सभी को ढेरों सारी बधाई है। तो आज जाएंगे दुकान वगैरह साफ करेंगे, दुकान में पूजा वगैरह भी करना है और जितने भी घर के काम है वो वगैरह भी करके सब कुछ ठीक करना है। और इंडिया टूर कंप्लीट करके घर आए, आज मेरा बीस दिन हो गए यार, और बीस दिनों से घर में ही है। अजीब सा तो लगता ही है क्योंकि मेरी जो आदतें थे दस महीने से वो रेगुलर ट्रेवल करने की थी। करीबन हम सौ, डेढ़ सौ, दो सौ और ढाई सौ और तीन सौ के बीच में हम ट्रेवल करते रहते थे जब जैसा लिफ्ट मिलता था। और भाई मेरी बॉडी हमेशा गति करते रहती थी, लेकिन अभी ठहराव है ना तो अजीब सा लग रहा है। अभी जाना था हमें उत्तराखंड केदारनाथ धाम की जब डोली आ रही थी, बट हम नहीं जा पाए, बाबा ने हमें बुलाया नहीं यार, यूँ कह सकते, पता नहीं क्या, बट नहीं गए यार। हम सोचे कि दीपावली मना लेते उसके बाद फिर हम निकलेंगे और नॉर्थ साइड ही निकलेंगे, क्योंकि अभी विंटर का टाइम है ना, बर्फबारी देखने का ना मज़ा ही कुछ अलग आता है। तो वो हम दिखाएंगे आप सभी को। ऐसे तो हम सारा कुछ अपलोड किए हुए मेरे इस चैनल में, अगर आप देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं। जस्ट छः महीना पीछे जाना पड़ेगा। आ, आप यूँ देख सकते हैं जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड की ब्लॉगिंग, तो उसमें हम सारा कुछ दिखाए हैं, बहुत अच्छे से हम एक्सप्लोर किया था। लेकिन विंटर के टाइम में ना कुछ बात अलग रहता है, तो वो हम ज़रूर दिखाएंगे। एंड भाई ये जो मंदिर है ना, ये है विष्णुपद मंदिर, विष्णुपद लक्ष्मी नारायण मंदिर, तो काफ़ी अच्छा मंदिर है। और ये कुछ नज़ारा है हमारे इस नदी में ना, कांसे के आपको ज़्यादा ही देखेंगे, कांसे आपको ना पूरा भरा पड़ा है यार। और देखो हमारे गांव में धान भी पक गए यार, ऑलमोस्ट साठ परसेंट लोगों के ना धान पक ही गए हैं दीपावली से पहले ही पूरा। बहुत लोगों ने आ, काट के पीट के बेच भी दिया <laughs> कुछ इतना फास्ट है उनका, जल्दी ही पक गया था। और इनसे मिलिए, ये है गुड़ा। और गुड़ा क्या खबर है, कहाँ गए थे?
ये है मोती।
ये ऐसे लड़का है यार, छः सात साल तक किसी से बात ही नहीं किया था।
ए साला।
हा? और भाई आ गए हम आज अपना बाड़ी में निरीक्षण करने के लिए, जो आलू लगाए उसका स्थिति क्या है। तो कुछ इस प्रकार है भाई, इसमें थोड़ा पानी वगैरह ना सूख गया है, कल पानी पटाना पड़ेगा। और सरसों वगैरह तो उग जाते हैं, वो सबसे जल्दी उग जाते हैं। दीपावली के इस पावन अवसर में सबसे पहले तो यार दुकान में आया, सबसे पहले दुकान को साफ सफाई कर दी है, जितना भी थोड़ा बहुत गंदगी था उसको साफ कर दिया और कपड़े को अच्छे से पैक कर दिए। करीबन दो घंटा लगा। उसके बाद देखें यहाँ पे गणेश लक्ष्मी था उतारे और उसको अभी विसर्जन करने के लिए जाएंगे। और ये मंदिर है, मंदिर को भी अच्छे से साफ कर दिए हैं। और यहाँ पे गणेश लक्ष्मी का भी पूजा, अभी गणेश लक्ष्मी का पूजा करेंगे। उसके लिए अभी तक नहाए नहीं और खाए भी नहीं। और अभी बज रहा साढ़े चार, साढ़े चार बजे तक उपवास में है। कुछ देर बाद हम पूजा करेंगे। लक्ष्मी का पूजा भी है। और मेन रोड में आज काफ़ी भीड़ देखने को मिल रहा है, क्योंकि ज़रूरत की सारी चीज़ें खरीदने के लिए लोग यहाँ पे आए हुए हैं। देख सकते हैं काफ़ी भीड़ है भाई यहाँ पे। तो ये है कुछ नज़ारा मेन रोड का भाई। और पटाखे वगैरह भी यहाँ संतोष भैया ने लगा दिए हैं। और मुन्नू कब से बोल रही है कि पटाखे खरीदना है बोल के। बम फुटा वसीन <laughs> फोड़ना इसको तो फोड़ना है, रात को हम लोग भी बम वगैरह फोड़ेंगे। उससे पहले भाई आ, दिया वगैरह हमने बहुत सारे लाए हैं, क्योंकि लरी वगैरह हमें लगाया नहीं है, काफ़ी लरी लग जाता है। और ऐसे भी है ना, अपना देश का मिट्टी के साथ हम अपना दीपावली मनाएंगे तो दिया जलाएंगे काफ़ी अच्छे से, है ना। और मुन्नू और बाबू का देख सकते हैं दीपावली का जो घर है वो रेडी हो गया है। और दीदी पूरा पेंट करने में लग चुकी है भाई। और ये कुछ इस प्रकार से बनाया है। और ये देख सकते हैं भाई, ये है देसी जुगाड़ पेंट करने का। और जैसे कि सभी मम्मी अपने बच्चों को खुश करने के लिए इस प्रकार से भाई पेंट करते होंगे। हमारे इधर देहात में ज़्यादातर झाड़ू में ही पेंट किया जाता है यार। और इधर देखते हैं हमारे पिताजी जो हैं वो इस प्रकार से घरों के दीवार में पेंट वगैरह कर रहे हैं। इस प्रकार से भाई पेंट हो रहा है हमारा। पहले तो पेंट किए हैं तुलसी मंचा में और उसके बाद इस दीवार में पेंट करने जा रहे हैं। और हमारे जो माता जी हैं ढेंकी में भाई अरवा चार कुट रही है, पिठाते गो बेसी टुकु बना है मोर आज। और बहुत दिनों के बाद पीठा खाएंगे यार। जनवरी को पीठा बनता और दीपावली को, उसके बाद तो गोतियारी जब जाता उस टाइम बनता, नहीं तो बनता ही नहीं। और गोतियारी कहाँ जाएंगे, हम तो ट्रेवल कर रहे थे दस महीना से, तो खाए नहीं है, आज खाएंगे। लेकिन पूस पर्व वाला गुड़ पीठा सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है। भाई अभी हम नहा धोआ के रेडी हो चुके हैं और आज हमने धोती पहना, देखें कलरफुल धोती है। अब चलते हैं भाई पूजा करने। तो भाई रात हो चुका है और हम पूजा की तैयारी में लग चुके हैं। और इस टाइम हम फर्स्ट और इस बार हम फर्स्ट टाइम दुकान का पूजा करने जा रहे हैं, वो भी दीपावली में गणेश लक्ष्मी का पूजा में हम और फुआ इस बार पूजा कर रहे हैं। तो देख सकते हैं अभी घाट घाट को अभी
बना रही है।
घाट को अभी बनाया जा रहा है, इसके ऊपर नारियल को रखा जाएगा।
नारियल, आम पत्ता, पानी।
हाँ, इस प्रकार कुछ प्रक्रिया है। तो भाई फाइनली हमारा पूजा संपन्न हो गया। तो देखो भाई हमारा दिया रेडी हो चुका है। और वाह दीदी साला मेरा दीदी रे बाप ऐसा को नहीं जाई रे वाह। और ये हमारी माता जी, और दिया में देख रहे हैं तेल लग चुका है। अब हम लोग ले जाते हैं और पूरा बिल्डिंग में सजाते हैं।
और सबसे मेन और अहम होता है दीपावली घर। देखो हमारी खुशी भगनी कितना अच्छा से दीपावली घर को सजा के, ये देखो इधर मोमबत्ती, दिया और गणेश लक्ष्मी, दुकान वाला गणेश लक्ष्मी और घर वाला दोनों को अलग अलग छत में डिवाइड कर दिया भाई। मनु गोड़ लागले सी ना भगवान के, कोई भगवान के विद्या बुद्धि भालो से दो हैं। और भाई अभी सबका घर ना भाई बहुत ही खूबसूरत लगेगा अभी नाइट को, क्योंकि सब अपने घर को सजाने में लगे हुए हैं। तो हमारा घर भी किसी भी तरह से छूटना नहीं चाहिए। ये देखो, हैप्पी Diwali, हैप्पी Diwali सभी को। अरे भाई साहब हैप्पी Diwali बोलते ही आंखों में झलक आ गई भाई। चलो पार्टी में कल घास खिला जाएगा। सकते हैं आज है मेरा उपवास है तो मेरा दीदी मेरे लिए रोटी बना रही है और हम खाएंगे इतना सारा रोटी नहीं, पूरे परिवार खाएंगे। बोना रे वाह बोना। भाई आप सभी को दीपावली की ढेरों सारी बधाइयाँ मेरे पूरे परिवार की ओर से। और देख सकते हैं मेरा माँ जो है भाई पीठा बनाने के लिए रेडी है। ये भाई अलवा चावल का जो ढेंकी में कूट के चूनी बनाया जाता है, चूनी से फिर अभी पीठा तैयार होगा। और पीठा जो होता है ना उसको खाने से पहले पूजा किया जाता है, हम पूजा करते हैं उसका। और पूजा करने के बाद हमारा पीठा जो है प्रसाद के रूप में हम लोग खाते हैं, जो कि वो हमारे लिए बहुत ही अनमोल होता है। और हर दीपावली में हर घर में यही प्रक्रिया जारी रहता है हमारे क्षेत्र में और पूरे देश भर में। और हमारे घर में अगर कोई मतलब दीपावली के लिए एक्टिव है तो हमारा घर का छोटी भांजी खुशी कुमारी। देखो भाई मोमबत्ती को बहुत अच्छे तरीके से सीढ़ी में सजा के को पैकेट दल सीन एक पैकेट ये पैकेट को दें। और जो हमारा भांजा है भाई वो बम फोड़ने में लगा हुआ है, तो पूछते हैं भाई कोटी फुटा लेसिन भी हो सकता है। तो देखो हम लाइव बम फोड़ते हैं।
एक तो सेल्फी बनता है बाबा के साथ,
फूट रे साला, फूट रे।
बाबा के साथ ये बाबा के साथ एक फोटो बनता है।
ये है तहलका। और देख सकते हैं ये हमारे भैया हैं। हैप्पी Diwali दादा।
Happy Diwali, happy Diwali.
और ये है भाई पुटकी,
अरे अरे फोटो कहाँ फोटो देखे ना।
हैप्पी Diwali.
तो भाई आज हम क्यों पूजा करते हैं हमारा पिताजी से जानते हैं। तो भाई आज कितना दिन पूजा करें हमरे?
आज हम लोग गिरी गोवर्धन ठाकुर को निमंत्रण देते हैं कि जिस रोज गौ माता और गिरी गोवर्धन पूजा का आह्वान रहता है उस रोज आने के लिए बोलते हैं। आज जैसे हम लोग निमंत्रण दिए और मंगलवार को मंगलवार को ठीक बारह से साढ़े बारह या एक बजे के भीतर गिरी गोवर्धन ठाकुर एवं गौ माता का पूजा अर्चना हम लोग करते हैं। उसके बाद गुड़ी थपा देते हैं, गौ माता को गुड़ी थपा देते हैं और छवि छपा ब्लू का रंग बिरंगे सजाते हैं और धान का मिदवार लगाते हैं सिंग में और फूल का माला चढ़ाते हैं उसका गला में और शाम के समय फिर निकालते हैं हम लोग उसको पानी पिलाने के लिए।
तो भाई पूजा संपन्न हो गया और प्रसाद खाते हैं भाई, इसी का इंतजार था। और आज था माँ काली का पूजा, तो वो भी जितना पूजा था आज हमारे घर में संपन्न हो गया। जय माँ काली, कराली गोपाली, जाके वाली ताके खाली। तो भाई ये वीडियो भी यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।